नमस्कार, मैं मुन्ना, आप सभी का Cook With Munna चैनल में बहुत बहुत मनपूर्वक स्वागत करता हूँ। आज हम एकदम परफेक्ट तरीके से dhaba style chicken lamba कैसे बनाते हैं वीडियो में देखने वाले हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से टेस्ट डिलीशियस वैसे क्रिस्पी chicken lamba की रेसिपी की है, इसलिए आप यह वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक बिल्कुल स्किप ना कीजिए। अगर गाइस आपको यह रेसिपी मालूम नहीं होगी तो आप एक बार यह डिलीशियस और क्रिस्पी रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही डिलीशियस है। चलो तो फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम chicken lamba बनाने के लिए चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसके लिए मैंने इधर एक किलो इतना चिकन लिया है। चिकन के मैंने ऐसे मीडियम पीसेस रखे हैं। मैंने इधर बोनलेस चिकन का प्रयोग किया है, जिससे कि हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। अभी हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसके लिए हमें चिकन में ऐड कर देना है एक टेबल स्पून इतनी लहसुन की पेस्ट, एक टेबल स्पून इतनी अदरक की पेस्ट और हमें मसालों में ऐड करना है एक चम्मच इतनी ब्लैक पेपर, व्हाइट पेपर का प्रयोग भी आप इधर कर सकते हैं। एक चम्मच इतनी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप इधर काश्मीरी रेड चिली पाउडर की जगह लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर दे सकते हैं। वैसे हमें इसमें ऐड करना है पाव चम्मच के करीब लाल रंग, बिल्कुल ऑप्शनल है, डालना होगा तो डालिए, अदरवाइज स्किप कीजिए। वैसे हम ऐड करेंगे एक चम्मच इतना नमक, आप स्वादानुसार नमक डाल सकते हैं। वैसे हम इसमें ऐड करेंगे एक अंडा, क्योंकि हमने एक किलो चिकन लिया है, आधा किलो लेंगे तो आधा अंडा ऐड कीजिए। डोंट वरी गाइस, अगर आपको इंग्रेडिएंट समझ ना आए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। अभी हम इसमें फ्लावर ऐड करेंगे, वन फोर्थ कप इतना कॉर्नफ्लावर, वन फोर्थ कप इतना मैदा, वन फोर्थ कप इतना चावल का आटा। अभी इन सभी इंग्रेडिएंट को हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स आउट कर लेना है। अगर गाइज आप मेरा वीडियो इधर तक देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना ना भूलिए। सो यह देखिए गाइज, आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमें सभी चिकन के ऊपर अच्छे से मसालों को कोट कर लेना है। अभी मैं इस चिकन को मैरिनेट ना करते हुए फ्राई करने वाला हूँ। अगर आपको चिकन को मैरिनेट करना होगा तो आधा से एक घंटे के लिए साइड में रख दीजिए। अभी मैंने चिकन को फ्राई करने के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर ऑयल को गर्म कर लिया है। ऑयल जैसे ही हमारा गर्म हो जाए इसमें हमें एक एक पीसेस ऐड कर देना है इस प्रकार से। जितने पॉसिबल हो सकते हैं उतने पीसेस हमें चिकन के फ्राई करने के लिए डाल देना है। या देखिए जितने हो सकते थे उतने पीसेस मैंने चिकन के फ्राई करने के लिए डाल दिए हैं। अभी हम इन चिकन को अच्छे से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई कर लेंगे। हमें इधर गैस की फ्लेम बिल्कुल भी हाई रखनी नहीं है, ऐसा करने से हमारा चिकन बाहर से क्रिस्पी होगा और अंदर से वो कच्चा ही रहेगा। मीडियम फ्लेम के ऊपर चिकन पीसेस को फ्राई करते हुए तकरीबन मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। अभी मैं सभी चिकन के पीसेस को एक चम्मच के सहायता से पलट देता हूँ इस तरीके से। वाह, यह देखिए आप देख सकते हो चिकन को टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही मस्त दिख रहा है। अभी हम चिकन को नीचे से भी पाँच मिनट के लिए और मीडियम फ्लेम के ऊपर कुक कर लेंगे। चिकन पीसेस फ्राई करते हुए और मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। तकरीबन मैंने पाँच पाँच मिनट के लिए दोनों साइड से चिकन को फ्राई कर लिया है। अभी मैं इन सभी चिकन के पीसेस को रिमूव कर देता हूँ। वाह, आप देख सकते हैं चिकन का टेक्सचर देखिए बहुत ही मस्त दिख रहा है। अभी हम इसे एक पेपर के ऊपर निकाल लेंगे, आप चाहे तो टिश्यू पेपर के ऊपर भी निकाल सकते हैं। गाइस आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरीके से हमारा चिकन फ्राई होकर निकला है। इसी प्रकार से अभी मैं सेकेंड बैच भी फ्राई कर लेता हूँ।
यह देखिए फ्रेंड्स, मैंने चिकन की सेकेंड बैच भी अच्छे से फ्राई कर ली है। ऐसे ही हमें दोनों बैचेस को अच्छे से फ्राई करके लेना है। अभी फ्रेंड्स मैं आपको एक चिकन का पीस तोड़ के भी दिखाने वाला हूँ कितना हमारा चिकन है क्रिस्पी बना है। यह देखिए कितना मस्त हमारा चिकन का पीस दिख रहा है। अंदर से जो रेशो बने हैं उससे आप पता लगा सकते हैं कि हमारा चिकन कितने अच्छी तरीके से फ्राई हुआ है। अभी आप यह चिकन ऐसे ही चिकन लॉलीपॉप की तरह इंजॉय कर सकते हैं, बट अभी हम चिकन लाम्बा बना रहे हैं, इसलिए अभी हम चिकन लाम्बा के लिए ग्रेवी तैयार कर लेंगे। अभी मैंने ग्रेवी तैयार करने के लिए हाई फ्लेम के ऊपर एक कढ़ाई को रख दिया है। कढ़ाई की जगह आप पैन का भी उपयोग कर सकते हैं। कढ़ाई में हमें तीन टेबलस्पून इतना ऑयल ऐड कर देना है। ऑयल को अभी हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। एक मिनट बाद आप देख सकते हैं ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम गर्म ऑयल में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून इतनी लहसुन की पेस्ट, एक टेबलस्पून इतनी अदरक की पेस्ट। वैसे ही हमें इसमें ऐड करना है पाँच छः छः हरी मिर्च की पेस्ट। हरी मिर्च अपने अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इन तीनों चीज़ों को हमें अच्छे से भूनते हुए हल्का ऐसा गोल्डन ब्राउन कर लेना है। यह देखिए गाइस, एक मिनट बाद देख सकते हैं हमारे सभी चीज़ें अच्छे से हल्के ऐसे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक लंबी कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को मैंने ऐसे लंबा काट लिया है, आप चाहे तो बड़े पीसेस में भी काट सकते हैं। अभी हम शिमला मिर्च को भी अच्छे से एक मिनट के लिए हाई फ्लेम के ऊपर भून लेंगे। शिमला मिर्च को भी मैंने हाई फ्लेम के ऊपर अच्छे से एक मिनट के लिए कुक कर लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच इतनी ब्लैक पेपर और हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच इतना अजीनोमोटो। यह हमारी चाइनीज़ रेसिपी है, इसलिए हमें इसमें अजीनोमोटो डालना है, बट आप चाहे तो इधर अजीनोमोटो को स्किप भी कर सकते हैं। अभी इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स आउट कर लेना है। अगर आप मेरा वीडियो इधर तक देख रहे हो और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। अच्छे से सभी चीज़ें मिक्स आउट करने के बाद अभी हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे। सॉसेस में हमें डालना है एक टेबल स्पून इतनी रेड चिली सॉस, एक टेबल स्पून इतना ग्रीन चिली सॉस। अभी हमें इन दोनों सॉसेस को अच्छे से भूनते हुए एक मिनट के लिए हाई फ्लेम के ऊपर कुक कर लेना है। अगर आपको गाइस वीडियो पसंद आ रही हो, वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए। सॉसेस ऐड करके मैंने और एक मिनट के लिए ग्रेवी को अच्छे से भून लिया है। अभी हम ग्रेवी में ऐड करेंगे वन फोर्थ कप इतना टोमेटो केचप। आप इधर किसी भी ब्रांड का टोमेटो केचप यूज़ कर सकते हैं। अभी हम टोमेटो केचप को भी एक मिनट के लिए हाई फ्लेम के ऊपर भून लेंगे। टोमेटो केचप डाल के एक मिनट के लिए और ग्रेवी को मैंने भून लिया है। अभी हम ग्रेवी में ऐड करेंगे वन फोर्थ कप इतना मायोनीज। एगलेस मायोनीज का प्रयोग मैंने इधर किया है, आप किसी भी ब्रांड का मायोनीज इधर ले सकते हैं। अभी हमें मायोनीज को अच्छे से हमारे ग्रेवी में भूनते हुए दो मिनट के लिए कुक कर लेना है। अगर गाइज आपने कभी भी चिकन लाम्बा की रेसिपी खाई नहीं होगी तो एक बार जरूर अपने घर पे चिकन लाम्बा की रेसिपी ट्राई करके देखिए। बहुत ही मस्त ऐसे डिफरेंट टेस्ट की हमारी रेसिपी घर पे ट्राई होती है। बच्चों से बूढ़ों तो सबको यह रेसिपी बहुत ही पसंद आती है। अगर आपने एक बार यह रेसिपी ट्राई कर ली ना, हर रोज़ आपको यही रेसिपी बनाने का मन करेगा, इसलिए आप यह रेसिपी एक बार तो ज़रूर ट्राई कर लीजिए। मायोनीज डाल के और दो मिनट के लिए मैंने ग्रेवी को कुक कर लिया है। ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं आप, बहुत ही मस्त दिख रहा है। अभी हम ग्रेवी में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून इतना डार्क सोया सॉस। अभी हम डार्क सोया सॉस को भी अच्छे से एक मिनट के लिए ग्रेवी में भून लेंगे।
डार्क सोया सॉस ऐड करते हुए मैंने और ग्रेवी को एक मिनट के लिए भून लिया है। अभी हम ग्रेवी में ऐड करेंगे आधा कप इतना पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इस पानी को हमें अच्छे से ग्रेवी में मिक्स आउट कर लेना है। गाइज आपने नोटिस किया होगा ही कि हमने ग्रेवी में नमक डाला नहीं है, उसका रीज़न भी आपको मैं बता देता हूँ। हमने ग्रेवी में बहुत सारे सॉसेस का प्रयोग किया है, उसमें ऑलरेडी नमक रहता है, इसलिए हमने ग्रेवी में नमक का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया है। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स आउट करने के बाद अभी हम ग्रेवी को अच्छे से एक उबाल आने देंगे। यह देखिए, तकरीबन दो मिनट बाद देख सकते हैं हमारी ग्रेवी अच्छे से उबालने लगी है। अभी हम चम्मच के सहायता से इसे एक बार मिक्स आउट कर लेंगे। ग्रेवी की थिकनेस देख सकते हैं गाइस आप, मैंने इधर मीडियम टाइप कंसिस्टेंसी की ग्रेवी बनाई है। आप चाहे तो ग्रेवी को पतला भी कर सकते हैं। अभी मैं ग्रेवी में ऐड कर दे रहा हूँ हमने जो चिकन के पीसेस फ्राई किए हुआ। अभी हमें इन सभी चिकन के पीसेस को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स आउट कर लेना है। अगर गाइस आप मेरा वीडियो इधर तक देख रहे हो, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलिए। सो गाइस आप देख सकते हैं ग्रेवी में अच्छे से मैंने चिकन को मिक्स आउट कर लिया है। अभी हम chicken lamba में ऐड करेंगे आधी वाटी इतनी बारीक कटी हुई फ्रेश धनिया। धनिया की जगह आप हरे प्याज की सब्जी का प्रयोग कर सकते हैं, बट मुझे हरे प्याज की सब्जी मिली नहीं है, that's why मैं इधर धनिया ऐड कर दे रहा हूँ। धनिया से भी बहुत अच्छा फ्लेवर हमारे chicken lamba को आता है। अभी हम अच्छे से धनिया को chicken lamba में मिक्स आउट कर लेंगे। जल्दी से गाइज मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको chicken lamba का टेक्सचर कैसा लग रहा है। यह देखिए, सो हमारा chicken lamba रेडी हो गया है। अभी इस गर्मा गर्म chicken lamba को मैं आपको सर्व करके दिखाने वाला हूँ। सो यह देखिए गाइस, गर्मा गर्म chicken lamba सर्व किया है। कैसे लगे आपको यह रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए। अगर गाइस आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलिए। So thanks for watching, thank you.